जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। लंबे समय से rahul gandhi की bharat jodo yatra चल रही है, लेकिन उसके बारे में कोई भी ऐसी खास चर्चा होती नहीं। लेकिन अब, अब rahul gandhi वाकई में चर्चाओं में आने वाले हैं। क्यों? क्योंकि उनका नाता जुड़ने वाला है एक मूवी से, और भी कोई ऐसी ऐसी मूवी नहीं बल्कि साल की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली मूवी। दरअसल एक एडवर्टाइजमेंट का जो गाना बनाया जाता है ना, ये सब चुनावी नेताओं वनाओं के चक्कर में, उसमें एक कुछ गाना बनाया गया है और उसमें जो धुन इस्तेमाल करी गई है बस उसी के ऊपर ही पूरा बवाल खड़ा हो गया है। तो ऐसे में rahul gandhi की जो बहुत नेक काम है bharat jodo yatra का, वो इस समय चर्चाओं का विषय बन चुका है। तो ऐसे में अब क्या कुछ हो रहा है इसको लेकर और क्यों rahul gandhi के ऊपर केस किए जाने की तैयारी हो रही है, तो जान लेते हैं इस वीडियो में। congress नेता rahul gandhi इन दिनों अपनी bharat jodo yatra को लेकर खबरों में बने हुए हैं। हाल ही में बॉलीवुड एक्ट्रेस पूजा भट्ट का भी उनको साथ मिला था, जिनके साथ उनके फोटोज और वीडियोज काफी वायरल हुए थे। इस बीच अब rahul gandhi व इंडियन नेशनल congress के कुछ अन्य नेताओं के खिलाफ कॉपीराइट एक्ट का एक मामला सामने आया है। KGF chapter 2 fame MRT music ने कॉपीराइट एक्ट के तहत शिकायत दर्ज कराई। मामले की बात करें तो mrt music बेंगलुरु स्थित एक रिकॉर्ड लेबल है, जिसके पास कन्नड़ा, हिंदी, तेलुगु और तमिल आदि में करीब करीब 20,000 से भी ज़्यादा ट्रैक्स के म्यूजिक राइट्स हैं, जिन्होंने साल की सबसे बड़ी फिल्मों में से एक KGF चैप्टर 2 हिंदी के लिए भी क्लासिक ओल्ड म्यूजिक को हासिल करने के लिए बड़ी रकम अदा करी। इस बीच म्यूजिक लेबल की ओर से दावा किया जा रहा है कि इंडियन नेशनल congress ने इस फिल्मों के गाने का इस्तेमाल किया है। उन्होंने mrt music की अनुमति लाइसेंस मांगे बिना इस गाने का इस्तेमाल अपने लेटेस्ट bharat jodo yatra अभियान के मार्केटिंग वीडियो में किया है, जिसमें rahul gandhi खुद नजर आ रहे हैं। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक अब इस उल्लंघन के कारण इंडियन नेशनल congress और उनके पदाधिकारी कॉपीराइट के उल्लंघन के लिए नागरिक और आपराधिक कानून दोनों के तहत उत्तरदायी हैं और धारा 425, 463, 464, 465, 471, एक सौ बीस बी आर स्लैश डब्ल्यू की धारा 34 ऑफ आईपीसी और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी 2000 की धारा 43 के तहत धारा 64 के तहत यह दंडनीय अपराध है। इस मामले पर म्यूजिक लेबल की ओर से वकील का कहना है कि हमारा क्लाइंट mrt music भारत में सबसे लोकप्रिय, प्रतिष्ठित और सम्मानित क्षेत्रीय संगीत कंपनियों में से एक है और विभिन्न भाषाओं में सिनेमेटोग्राफ, फिल्मों, गीतों, संगीत एल्बम, वीडियो आदि के निर्माण और अधिग्रहण का बिजनेस करता है। हाल ही में mrt music ने कॉपीराइट एक्ट के तहत भारतीय राष्ट्रीय congress के खिलाफ, आ, शिकायत दर्ज कराई, जिसका लीडरशिप इनके महासचिव jairam ramesh, supriya shrinate और rahul gandhi द्वारा किया जा रहा है। रिपोर्ट्स के मुताबिक आगे ये कहा गया है कि ये शिकायत मुख्य रूप से mrt music के कॉपीराइट के उल्लंघन के रूप में संचालन समिति के सदस्यों की गैरकानूनी धोखाधड़ी और अवैध कार्यों से संबंधित है। आईएनसी ने अवैध रूप से फिल्म KGF चैप्टर 2 के गीतों को हिंदी में डाउनलोड और सिंक्रोनाइज और प्रसारित करने का वीडियो बनाया और इसे आईएनसी के स्वामित्व में दिखाया गया है। उन्होंने वीडियो में bharat jodo yatra नाम के एक लोगो का भी उपयोग किया है और इसे अपने आधिकारिक सोशल मीडिया हैंडल पर पोस्ट भी किया है। वकील के अलावा mrt music की ओर से एम, अ, नवीन कुमार ने कहा कि डिजिटल दुनिया में आज कॉपीराइट अधिनियम काफी अहम है और हम पूरी तरह से हैरान थे जब हमने हाल ही में इंडियन नेशनल congress पार्टी द्वारा पोस्ट किया गया ये वीडियो देखा, जिसमें खुद rahul gandhi, सदस्य संचालन समिति इंडियन नेशनल congress ने हमारे मर्जी के बिना अपने राजनीतिक एजेंडे को आगे बढ़ाने और मार्केटिंग और प्रचार के लिए उनका उपयोग किया।
उल्लंघन किए गए वीडियो आईएनसी द्वारा उनके आधिकारिक सोशल हैंडल पर पोस्ट किया गया था और सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर भी देखे जा सकते हैं। congress जैसी संस्था को भारतीय नागरिकों के लिए एक एग्जाम्पल स्थापित करना होगा। हालांकि इस केस में उन्होंने खुद कानून तोड़ा है और हमारे कॉपीराइट और इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स का उल्लंघन किया है, जिसे हमने खरीदने के लिए भारी रकम खर्च करी। congress की ओर से यह अधिनियम भारतीय जनता को पूरी तरह से गलत संकेत भेजेगा और हमारे कॉपीराइट की सुरक्षा की कोशिशों के बिल्कुल अपोजिट जाएगा। इस गंभीर उल्लंघन को हम पूरी कोशिश के साथ चुनौती देंगे। अब जाहिर सी बात है, ये कोई मामला ऐसा नहीं है कि सिर्फ और सिर्फ कोई प्रोपेगेंडा बनाने के लिए या एवं ही कर दिया गया। ये पूरा एक टेक्निकली लीगल केस बनता है जिसमें कि rahul gandhi और इंडियन नेशनल congress ने सीधे तौर पर कॉपीराइट्स का उल्लंघन किया है। मतलब उनने तो सोचा होगा कि भैया गाना अच्छा है, चलो डाउनलोड करके अपने उसमें डाल देते हैं। भैया आज की डेट में इस तरीके से चीज़ें काम नहीं करती। और अगर आप rahul gandhi, जो कि खुद अपने आप को बहुत बड़ा नेता बताते हैं, अगर आप इतने बड़े ओहदे पर हैं तो फिर तो आपको ये चीज़ समझनी पड़ेगी। बाकी आप लोग इस बारे में क्या कहना है मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। मेरी इस वीडियो फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।